नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी के सभी? आई होप सभी हेल्दी हैं, कंसिस्टेंटली प्रिपेयर करें। तो आप में से काफ़ी लोगों का एग्ज़ाम कल चार दिसंबर को है, जिनमें से कुछ स्टेट्स ऐसे हैं जहां पर इशू आ रहा है रिगार्डिंग एग्ज़ाम। कारण है वेदर इश्यूज, साइक्लोन जो प्रिडिक्टेड है कल हिट करने के लिए सर्टेन एरियाज़ में, सर्टेन स्टेट्स में, जैसे उड़ीसा, वेस्ट बंगाल के कुछ एरियाज़ हैं एंड आंध्र प्रदेश के लिए। तो उसके लिए बच्चे थोड़े परेशान हैं क्योंकि ट्रांसपोर्टेशन के जो मीडियम्स हैं वो कैंसिल कर दिए गए हैं। मेजॉरिटी जो स्टूडेंट्स हैं वो बाई ट्रेन ट्रैवल करते हैं और ट्रेन आपकी आने वाले कुछ दिनों के लिए कैंसिल की गई है। तो उससे इशू रह रहा है कि सर सेंटर तक कैसे रीच करेंगे, क्या इश्यूज़ रहेंगे। तो उसके लिए आ, वैसे तो काफ़ी बच्चों के जिनके मेरे पास मैसेजेस आए थे उन सभी से मैंने कहा था कि IBPS को आप मेल डाल के पूछिए, कॉल करके पूछिए। मेल का तो वो जो डिफ़ॉल्ट रिप्लाई है वो आया कि इसमें कुछ नहीं हो सकता। कॉल के थ्रू थोड़ा सा संतावना मिली, थोड़ी सी आपको एक होप मिली कि यार आ, उन्होंने बोला कि आप वेट कीजिए, आज कोई ना कोई डिसीजन जो भी लिया जाएगा वो आपको इन्फॉर्म किया जाएगा। तो ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आ, अगर स्टूडेंट्स सॉरी अगर IBPS को आपके फेवर में डिसीजन लेता है तो आज का दिन है। आ, ऐसा एक एग्जांपल LICW का भी था 2019 का, जब ये इशू आया था तो उन्होंने एग्ज़ाम का जो सुबह का टाइम था ना, जिस दिन एग्ज़ाम था उसकी सुबह में ही एग्ज़ाम कैंसिल किया था कुछ स्टेट्स के लिए, कुछ एरियाज़ के लिए। तो अभी उम्मीद बाकी है। आई एम श्योर कि IBPS अनफेयर नहीं लेगा डिसीजन, जेन्युइन इशू है तो इन कुछ जगहों पे एग्ज़ाम कैंसिल किया जाना चाहिए। एंड I am sure कि आज के दिन में लेट इवनिंग या बाई इवनिंग आपको पॉजिटिव न्यूज़ देखने को मिलेगी। बाकी कुछ भी ऑफिशियल अपडेट रहता है तो मैं ज़रूर आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। और जितने भी मेरे उड़ीसा, आंध्र और वेस्ट बंगाल के कैंडिडेट्स हैं जहां पर ये इशू वो फेस कर रहे हैं, हिम्मत मत हारिएगा, विश्वास रखिएगा। I am sure कि आपके फेवर में ही डिसीजन लिया जाएगा। ठीक है, take care, best of luck.